महिलाएं केले के छिलके से चेहरे के ग्लो सीख रही है और कई कई सारे पॉइंट्स आज मैं केले के छिलके से बताने वाला हूँ। देखिए ये जो है हाथों पे अगर आपकी इस तरीके की दिक्कत आ रही है, देखिए इनके यहाँ लाल लाल हो रहा था, इन्होंने रगड़ना स्टार्ट किया है, इनके ये जो चीज है वो साफ होने लगी, इनके सनबर्न हो गया था और देखिए ये तुरंत के तुरंत हो रहा है। ठीक है, इस वाले हाथ पे आप देखो ये रेड रेड है, लेकिन यहाँ पे देखो आप, ठीक है, ये तुरंत के तुरंत इनको ठंडक मिलने लगी और इससे आराम मिल गया। आप किसी के एड़ी में अगर दिक्कत है, जैसे एड़ी फट जाती है, तो निकालो आप एड़ी निकालो आपकी। अब देखो ये इसमें क्या करना है, आपने छिलका लेना है और इसको इस तरीके से रगड़ो। अब देखिए इनके क्या हो रहा है कि ये काम कर करके ना दिन भर खड़े रहती हैं लेडीज और बहुत प्रेशर पड़ता है तो ये फटने भी लगते हैं, तो उस पर इनको क्या करना है, इस तरीके से रगड़ना है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है, आप रगड़ के दिखाओ।
मेरी आईडी तो भी देखना।
अच्छा, आप कई किसी किसी के ना कील मुहासे हो जाते हैं, तिल वगैरह आ जाते हैं, देखो इस तरीके से, ये हल्के हल्के ये इस तरीके से ना, तो उस पर क्या करना है, इसको इस तरीके से रेगुलर लगाते रहना है। ठीक है, जब आप लगाते रहोगे रेगुलर तो 30 से 40 दिन में क्या होगा कि अपने आप ही झड़ जाएगा या बहुत ज्यादा आराम मिल जाएगा। अब चेहरे पे किसी के कील मुहासे हो
आपके लिए
ये देखना, ये ऐसे वाला भी है, ये देख।
जाते हैं अगर, ठीक है, हाँ इस पे लगाइए ऐसे करके ना, ये इस तरीके से, तो चेहरे अगर खुजली वगैरह कहीं आ रही है, कोई निशान बन रहे हैं, तो उस पर भी आराम मिल जाएगा। देखिए इन्होंने क्या आंख के लिए लगाया था, अब आंख पे क्या है ना, इनके क्या हो रहा है कि लालिमा आ रही है, ठीक है, ड्राइनेस आ रही है, तो उसके लिए आंखों पे इस तरीके से लगा सकते हैं। अब क्या करना है, 5 से 10 मिनट अगर आप इसे छोड़ दोगे, लेटना ही तो बैठे हुए इसलिए नहीं रख पा रहा, अगर लेटे रहेंगे तो इनका क्या होगा कि बहुत अच्छे से आराम मिलेगा।
थोड़ा अम्मा जी ऐसे करिए, हाँ बस छोड़ दीजिए। हाँ जी,
कई सारे लोगों के रेडनेस आ जाती है, लाल हो जाती है आंखें गर्मी की वजह से, तो उनको भी इसमें आराम मिलेगा। इसके साथ साथ कहीं जैसे कोई कीड़ा काट जाए तो कीड़ा काटने से क्या होता है ना, हमारे निशान बन जाते हैं, तो उस पर भी अगर आप इसे ऐसे रख लोगे, या कोई जहरीला कीड़ा काट जाए, मधुमक्खी काट जाए, तो उसमें भी आपको इससे बहुत ज्यादा आराम मिल सकता है। अब किसी के अगर बालों में रूसी हो रही है, ठीक है, जैसे किसी के ना डेंड्रफ वगैरह हो जाता है, तो आप नहाने से पहले अगर इस तरीके से इसे रगड़ोगे, ठीक है, खूब अच्छे से रगड़िए, खूब अच्छे से, पूरा एकदम अंदर स्कैल्प तक जाना चाहिए। और इसको 15-20 मिनट रखने के बाद, ठीक है, 15-20 मिनट रखने के बाद जब आप नहाओगे, किसी भी अच्छे हर्बल शैम्पू से अगर आप सर धोगे, तो आप देखोगे कि आपके बाल ना चमक गए हैं, बालों की चमक बढ़ गई है, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या होगा कि ग्लो, बाल एकदम से, हाँ, जड़ने की दिक्कत में आराम मिलेगा, रूसी है, डेंड्रफ है, उसमें आराम मिलेगा। अब देखो इन्होंने चेहरे पे लगाना स्टार्ट किया, इनके चेहरे का ग्लो देखो कितना चमकने लगा, ठीक है। अब देखिए इन्होंने स्टार्ट किया था, इनके हाथ, आप दोनों हाथ देखो इस तरीके से, देखिए ये कितना रेड हो रहा है, ठीक है, और इसमें देखो कितना फर्क आ गया, ठीक है।
आप इसको थोड़ा और रगड़िए थोड़ा।
ये अब इस पे अगर हम रगड़ेंगे इस तरीके से, ठीक है।
इधर वाला फर्क हो गया।
ये होएगा, कंटिन्यू करो।
तो अगर ये रेगुलर करेंगे तो इसमें आराम मिलेगा। इसके साथ साथ इन्हें क्या करना है, केले का पेस्ट बना के उसमें नारियल पानी मिला, नारियल का तेल मिला के थोड़ा सा अगर रेगुलर लगाने स्टार्ट करेंगे तो इसमें बहुत आराम मिलेगा। और जिनको ये केला पचता नहीं है वो क्या कर सकते हैं, इलायची के साथ भी खा सकते हैं, ठीक है। तो उसमें इनको बहुत आराम मिलेगा। और इसके साथ एड़ी के दर्द के लिए अगर किसी के ना बहुत ज्यादा स्वेलिंग वगैरह आती है, ठीक है, जैसे ये देखो ये, ठीक है, इसमें क्या करना है, ऐसे लगा के और इसको पट्टी बांध के या मोजे पहन के हल्के वाले गर्मियों वाले आप सो जाओ।
हाँ।
आपको क्या होगा, सुबह तक इसमें बहुत ज्यादा आराम मिलने लगेगा, दर्द में आराम मिलेगा, स्वेलिंग में आराम मिलेगा। और इसके साथ साथ ये जो फट रही है ये देखिए, इस पे भी इनको रेगुलर करने से बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। तो ये कर सकते हैं, केले के छिलके से अपने शरीर के रोग के साथ साथ चेहरे पे ग्लो बढ़ा सकते हैं। मेरा नाम मयंक पोरवाल है, मुझसे मिलने के लिए आप Karnal Plus के इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। ये।
मेरा पैर भी।